हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए most important science plus mathematics questions की, जो एग्जाम में आपको 100% देखने के लिए मिलेंगे। ऐसे क्वेश्चंस पर आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। और ये देखिए, इससे पहले भी हम अपनी JEEP 2021 प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियोस डाल चुके हैं उत्तराखंड पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए, तो आप उन वीडियोस को भी देखते रहिए। और मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप सभी वीडियोस को देखते हैं और उनके कॉन्सेप्ट को क्लिक करते हैं तो मैं आपको बताऊँ, आपके 1 से लेकर 100 तक रैंक जो है 100% जो है आपकी आएगी। तो आप देखिए, अब तो आपके यहाँ पर फॉर्म भी भरने बंद हो गए हैं। अब कुछ एक या दो हफ्ते बाद जो है आपका एडमिट कार्ड भी जल्दी से आ जाएगा, आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं साइट से। और देखिए, फिर आपके एग्ज़ाम डेट जो होगी वो 10-15 दिन बाद होगी। तो देखिए, एग्ज़ाम भी अब आपके होने वाले हैं, तो अब आप पढ़ाई जो है शुरू कर दीजिए। और इसमें हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानेंगे जो आपके एग्ज़ाम में देखिए 100% आते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले आपको इसमें से बताना है लेंस फार्मूला यहाँ पर कौन सा है। तो देखिए, लेंस फार्मूला क्या होता है आपका, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U, जहाँ पर एफ क्या है, फोकल लेंथ है। जहाँ पर एफ क्या है आपकी फोकल लेंथ है। वी क्या है, वी है आपकी इमेज की डिस्टेंस, जहाँ आपकी इमेज फॉर्म हुई है उसकी डिस्टेंस, इमेज की डिस्टेंस। और यहाँ पर आपकी जो ये यू है, ये है ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, यानी ऑब्जेक्ट की दूरी आप इसे कह सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपका हो गया मिरर फार्मूला। तो इसमें से आपको कौन सा दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन यहाँ पर आपको टिक करना है। अगर यहीं पर मैं आपको एक और क्वेश्चन बताऊं, अगर आपसे यहीं पर अगर मिरर फार्मूला पूछे, मिरर फार्मूला पूछे तब आप कौन सा फार्मूला लगाएंगे, वो हम यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो आपको कुछ नहीं करना, वन अपॉन एफ लिखना है बराबर one upon V plus one upon U लिख देना है बस। इस तरीके से आपका ये मिरर फार्मूला हो गया। दोनों में से कोई सा भी आपसे पूछा जा सकता है। और अगर इससे न्यूमेरिकल भी है तो वो भी आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं, उसमें मैंने आपको न्यूमेरिकल कराए हैं, तो आप इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल भी इजीली कर लेंगे मिरर फार्मूला से रिलेटेड। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, कहीं पर इस तरीके से लिखा हुआ है एन डब्ल्यू जी, इसका मतलब क्या है। देखिए, एन का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, अपवर्तनांक है। इस एन का मतलब आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, यानी अपवर्तनांक जिसे आप हिंदी में कहते हैं, अपवर्तनांक, अपवर्तनांक है। इस तरीके से आपका एन अपवर्तनांक है। तो डब्ल्यू एन जी का मतलब क्या है, तो इसका मतलब है, देखिए जो चीज़ नीचे लिखी हुई है इसको आप पहले लें, तो यानी ग्लास का अपवर्तनांक विद रिस्पेक्ट टू वाटर, यानी ग्लास का अपवर्तनांक विद रिस्पेक्ट टू वाटर, इसका मतलब है। देखिए जी पहले लिखा है, जी यहाँ पर लिखा है डब्ल्यू एन जी, तो आप जी को पहले लें, तो यानी ग्लास का अपवर्तनांक विद रिस्पेक्ट टू जो पहले लिखा हुआ है, ग्लास का अपवर्तनांक विद रिस्पेक्ट टू वाटर। तो इसमें क्या ऑप्शन आएगा आपका, डी यहाँ पर ऑप्शन है, glass with respect to water. तो ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है कि कहीं पे ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो आपने देखा कि जो पहले यहाँ पर आप देखिए जो नीचे आ रहा है glass with respect to water यहाँ पर आएगा, ये आपको ध्यान देना है। कई स्टूडेंट्स यहाँ पे water with respect to glass लगा देंगे क्योंकि वाटर पहले दिख रहा नहीं, आपको देखना बाद में यहाँ पर क्या जी है, तो जी यानी ग्लास का आपको अपवर्तनांक निकालना है विद रिस्पेक्ट टू वाटर, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए यहाँ पर इसका आंसर है glass with respect to water आएगा। अब इसमें आपको पोटेंशियल डिफरेंस और आई के बीच में क्या ग्राफ बनता है, वैसे तो मैं आपको बताऊँ वी और आई के बीच में इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बनता है, बिल्कुल ओरिजिन से, पर यहाँ पर ओरिजिन से नहीं है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट है। तब भी इस तरीके से एक लीनियर रिलेशन होता है वी और आई के बीच में, और यहाँ से आप आर आसानी से निकालते हैं, वी और आई का उपयोग करते हैं और इनमें रिलेशन क्या होता है, वी बराबर I R. V है आपकी पोटेंशियल डिफरेंस, आई है करंट, are है रेजिस्टेंस। तो इस तरीके के ग्राफ भी आपसे पूछ सकते हैं कि कौन सा ग्राफ आपको यहाँ पर दिख रहा है, और इस ग्राफ से आप कौन से लॉ की पुष्टि करते हैं, ओम्स लॉ, ओम का नियम। इससे न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं आपके रेजिस्टेंस जब आपके जुड़े हुए हैं, तो वो भी क्वेश्चंस मैंने आपको करा रखे हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। चलिए यहाँ पर आप देखिए, closer the magnetic field line the magnet will be. देखिए ये आपकी मैग्नेट है, इसको आप मैग्नेट मानिए, ये आपका नॉर्थ पोल है, ये आपकी साउथ पोल है। अब देखिए जो आपकी ये लाइंस हैं, ये नॉर्थ टू आपकी साउथ जाती हैं, आपको पता है सबको, इस तरीके से आपकी जाती है नॉर्थ टू साउथ, इस प्रकार से जाती हैं और अंदर साउथ टू नॉर्थ जाएंगी बिल्कुल। अब आप यहाँ पर देखिए कि जितने पास हम मैग्नेटिक फील्ड के पास होंगे, अगर एक वस्तु यहाँ पर रखी हुई है आपकी, मानिए ये आपकी एक वस्तु यहाँ रखी हुई है, एक वस्तु आपकी यहाँ पे रखी हुई है, तो ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड किससे महसूस होगी, जो क्लोजर होगी। तो जितने हम क्लोजर होंगे मैग्नेटिक फील्ड के, उतनी ही मैग्नेटिक, उतनी ही the magnet will be stronger. Closer the magnetic field line the magnet will be the stronger magnet will be. वो कितनी होगी, स्ट्रॉन्गर मैग्नेट होगी। कैसी मैग्नेट होगी, स्ट्रॉन्ग, आपको वहाँ पर फोर्स महसूस होगा, स्ट्रॉन्गर यहाँ पर आंसर आएगा। तो ये आप इजीली समझ गए हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, स्ट्रॉन्गर आएगा। क्या आएगा, स्ट्रॉन्गर आएगा। अब देखिए जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन होती है वो कहाँ से ओरिजिनेट होती है। देखिए मैंने इसी क्वेश्चन में आपको बता दिया नॉर्थ टू साउथ, ये है डायरेक्शन, और inside the magnet south to north, तो यहाँ पर क्या आएगा, नॉर्थ टू साउथ यहाँ पर आएगा। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन मैंने आपको पूरा ये चैप्टर जो है मैग्नेटिज्म, ये मैंने आपको पूरा एक अलग वीडियो में बताया है, तो ये वीडियो को आप ध्यान से देखिए, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब देखिए इस तरीके का क्वेश्चन आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट देखिए एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। ये क्वेश्चन आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लिक करें। देखिए मैं आपको बताऊं, ये जो क्वेश्चन है ये आपके 2018 के पेपर में आ रखे हैं, U B T R 2018 के पेपर में ये आपका क्वेश्चन आया था। अब जो टेंथ वाले स्टूडेंट होते हैं वो यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं और जो ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट होते हैं वो इसको आसानी से कर लेते हैं। अब इसमें कॉन्सेप्ट देखिए, बहुत ही प्यारा यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बताऊँ। अगर आपको कहीं पर साइन के साथ जैसे इस तरीके से आप देख रहे हैं, अभी तक तो आपने क्या पढ़ा है, आपने पढ़ा sine thirty, sine forty five, इनका मान आपको पता रहता है। पर अगर आपसे देखिए जैसे ये लिख गया साइन पाई बाय सिक्स, तो अब स्टूडेंट्स यहाँ पर समझने में नाकामयाब रहते हैं कि पाई बाय सिक्स है क्या, पाई बाय सिक्स है क्या। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, पूरा कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पर क्लियर करता हूँ। देखिए कहीं पर देखिए अगर आपका पाई बाय सिक्स इस तरीके से आंसर है, कहीं पर पाई बाय सिक्स लिखा हुआ है, तो आप इसको वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें। ईजीली आप वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें। अब देखिए पाई से पाई आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, सिक्स के टेबल में एटीन थ्री बारी में आता है। अब देखिए कितना आ गया थर्टी, यानी जो पाई बाय सिक्स है ये कितना है आपका, ये आपका थर्टी है, ये आपका कितना है थर्टी है। सेम इसी प्रकार, सेम इसी प्रकार अब आप पाई बाय थ्री का मैं आपको बता दूँ, देखिए कितना अच्छा आपको कॉन्सेप्ट लग रहा होगा। अब ये देखिए आप पाई बाय थ्री है, अब आप यहाँ पर समझ नहीं पा रहे पाई बाय थ्री है क्या, तो आप क्या करेंगे पाई बाय थ्री को वन एटी बाय पाई से दोबारा मल्टीप्लाई कर दें। किससे करेंगे वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें, तो पाई से पाई कैंसिल आउट, पाई को ही तो हटाना है, मेन प्रॉब्लम तो पाई ही क्रिएट कर रहा है, तो वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें तो ये आपका आ जाएगा यहाँ पर सिक्सटी। अब यहाँ पर आ गया सिक्सटी डिग्री, ये देखिए कितना आसान है। अब पाई बाय टू, अब आ गया आपका देखिए पाई बाय टू, अब आपका देखिए आ गया पाई बाय टू। देखिए कितना यहाँ पर आपको अगर देखा आप, अगर आप एग्जाम में आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता तो आपका सीधा एक नंबर वहाँ पर चला जाएगा, पर अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो आप इसको क्या करेंगे पाई बाय टू को मल्टीप्लाई करेंगे वन एटी बाय पाई से, तो आपका कितना आएगा देखिए वन एटी बाय पाई, तो आपका कितना आएगा पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, आंसर आ जाएगा नाइन्टी डिग्री। देखिए बहुत ईजी है। तो यहाँ पर आप इस पाई बाय टू की जगह क्या लिख सकते हैं नाइन्टी डिग्री लिख सकते हैं। बिल्कुल सही, आप समझ गए। अब अब यहाँ पर आप समझ गए, अब आप इसे आसानी से सॉल्व कर लेंगे। देखिए देखिए अब यहाँ पर इक्वेशन क्या हो गई, अब ये आपकी इक्वेशन हो गई sine thirty plus cos sixty. तो आपको अगर पाई के फॉर्म में दिया है तो आप इसको, इसको रेडियन फॉर्म बोलते हैं, वैसे आपको डिग्री फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो वन एटी बाय पाई से मल्टीप्लाई कर दें। अब यहाँ पे वैल्यू रख देंगे सिंपल, साइन थर्टी की value one by two plus cos sixty की वैल्यू वन बाई टू, और यहाँ पर कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, यहाँ से आपको बताया साइन जीरो की वैल्यू जीरो से वन, तो ये वन से जीरो जाता है, तो यहाँ पे जीरो आएगा, कॉस नाइन्टी जीरो होता है। तो देखिए हाफ और हाफ कितना होता है वन, तो इसका आंसर क्या आएगा आपका वन यहाँ पर आंसर आएगा। यहाँ पर आंसर क्या आएगा, वन। देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए स्पेशली बनाया है क्योंकि मुझको याद है जब देखिए यहाँ पर हम लोगों ने यहाँ पर एग्जाम दिया है तो इस तरीके के वहाँ पर क्वेश्चन आए हैं। तो देखिए अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा तो आप इसको आसानी से क्लिक करेंगे, क्योंकि अगर आप बुक में देखते हैं उसमें ज़्यादातर इसी तरीके के सवाल हैं, sine thirty plus sine sixty, तो वहाँ पर आप तुरंत आसानी से मान रख देंगे। पर अगर आपको कहीं एग्जाम में यहाँ दिख गया फिर आप घूम जाएंगे। तो आपको घूमना नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट जो है हमारे चैनल के साथ बना कर रखने हैं कि जैसा हम यहाँ पर आपको बता रहे हैं बेस्ट यहाँ पर आपको नॉलेज दिया, बताया भी कि 2018 के पेपर में ये आया है आपके क्वेश्चन, तो आप इसे आसानी से कर सकते हैं। जैसे साइन, ये क्या हो गया, साइन थर्टी कॉस सिक्सटी और यहाँ पर नाइन्टी। अब आप आसानी से कर सकते हैं, सबका मान रख देंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पर देखिए कॉन्सेप्ट आपको पता होना ज़रूरी है। ये क्वेश्चन तो आपके टेंथ बेस पर ही देखिए, सेक टू थीटा बराबर, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, देखिए सेक टू थीटा बराबर cosec theta minus forty five degree, this is question. अब देखिए आप सेक और कोसेक को आपस में बदलिए तो सेक को आप क्या लिख सकते हैं, cosec ninety minus two theta, बिल्कुल आप लिख सकते हैं। देखिए कोसेक से कोसेक कैंसिल हो गया। देखिए अब आपके पास ये बचा theta minus forty five degrees, theta minus forty five degree यहाँ पर बचा है, यही आपका बचा बिल्कुल। अब आप यहाँ पर देखिए, अब जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका क्या होगा, जब आप ये सॉल्व करेंगे तब आपका क्या आएगा, देखिए इसको आप सॉल्व करें, इस टू थीटा को जो माइनस का है उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा थ्री थीटा, और ninety plus forty five degrees हो जाएगा, नाइन्टी प्लस फोर्टी फाइव यहाँ पर क्या हो जाएगा आपकी डिग्रीज हो जाएगा। अब इसको हम आगे फर्दर सॉल्व करेंगे तो 135 डिग्री और बराबर क्या आएगा आपका थ्री थीटा। अब यहाँ पर आप इसको थ्री थीटा है तो one thirty five upon three तो आएगा आपका फोर्टी फाइव डिग्रीज। इतना आसान क्वेश्चन है, इसको आपको आसानी से जल्दी से जल्दी ये क्वेश्चन करने की कोशिश करनी है। देखिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ जो एग्जाम में आते ही आते हैं। The basic functional unit of human kidney, यानी जो ह्यूमन किडनी है उसका बेसिक फंक्शनल यूनिट क्या, नेफ्रॉन है, बिल्कुल नेफ्रॉन है। ये तो आसान क्वेश्चन है, बायोलॉजी के जो क्वेश्चन होंगे वो आपके तुरंत बनेंगे। देखिए the instrument use to measure blood pressure, ऐसा इंस्ट्रूमेंट आपको बताना है जिसका यूज़ करते हैं ब्लड के प्रेशर को मेज़र करने के लिए। तो देखिए इसका ऑप्शन है सी स्फिगोमैनोमीटर, स्फिगोमैनोमीटर आप इसे कह सकते हैं बिल्कुल। तो ये ब्लड प्रेशर का आपको मेज़र करता है, ये आपको ध्यान रखना है।
बिल्कुल। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन हो गए, इजी क्वेश्चन है। Total number of elements in first period, यानी देखिए आपकी जो आवर्त श्रेणी होती है इसमें देखिए पहले पीरियड में तो आपको पता है हाइड्रोजन और हीलियम दो ही एलिमेंट होते हैं, तो देखिए पहले में कितने होते हैं, दो, तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा आपका, टू आएगा। देखिए पहले पीरियड में तो दो एलिमेंट होते हैं, दूसरे पीरियड में आपके आठ, फिर तीसरे पीरियड में भी आठ होते हैं, दो आठ आठ फिर अट्ठारह फिर अट्ठारह, इस तरीके से आपके पीरियड में जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके एलिमेंट होते हैं। तो पहले दूसरे और तीसरे की आपको याद रखना है दो, मैं आपको यहाँ पर लिख देता हूँ, फर्स्ट में आपके टू, सेकंड में एट एंड थर्ड में भी एट यहाँ पर आपके एलिमेंट हो। तीस तक, तीन ही तक आपको पीरियड याद रखने हैं, इसी में आपका काम इजीली बन जाएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा आपका, सेकंड यहाँ पर इसका आंसर आएगा। तो चलिए यहाँ पर हम एक और क्वेश्चन देखते हैं, मैथमेटिक्स का है। तो यहाँ पर देखिए थर्टी टू है, अंडर रूट थर्टी टू, तो देखिए थर्टी टू को मैं आपको एक करके बता देता हूँ, थर्टी टू है तो यहाँ पर देखिए टू से करूँगा फिर सोलह आएगा, फिर टू, फिर यहाँ पर देखिए फोर, इसको आप लिख सकते हैं फोर रूट टू। मैं आपको सिंपल आप यहाँ पर इसको फैक्टराइज करके देखिए तो ये आपके पास आएगा फोर रूट टू, इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं, प्लस अड़तालीस है तो अड़तालीस का फैक्टर करें टू से ट्वेंटी फोर, फिर टू से आप करें ट्वेल्व, फिर टू से आप करें, फिर आपका क्या आएगा देखिए इस तरीके से सिक्स, फिर आप इसको किससे करेंगे, फिर आप टू से करें तो इसका क्या आएगा फोर रूट थ्री, इसका यहाँ पर ये आ गया आपका बिल्कुल। अब आप यहाँ पर देखिए, अब आप एट का करें तो एट का आपका क्या होगा टू रूट टू, एट क्या होता है आपका टू रूट टू होता है, बिल्कुल होता है टू रूट टू होता है बिल्कुल, प्लस आपका ट्वेल्व है, ट्वेल्व का क्या होगा आपका ट्वेल्व, देखिए ट्वेल्व अगर आप करते हैं तो टू फिर सिक्स, तो यानी टू रूट थ्री यहाँ पर आता है, क्या आता है टू रूट थ्री यहाँ पर आपका आंसर आता है। अब आप इसमें क्या कर सकते हैं देखिए, अब आप इसको कैसे कर सकते हैं देखिए, ऊपर भी two root root two plus root three देखिए कॉमन है, मतलब इस अलग है, और आप इसमें क्या कर सकते हैं देखिए, जब आप इसको यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि root two plus root three यहाँ पर आप लिख सकते हैं, और यहाँ पर root two plus root three इस तरीके से लिख दें, और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं फोर यहाँ पर लिख दें, और यहाँ पर आप क्या लिखें फोर फोर एट हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा टू टू फोर हो जाएगा, तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पर आंसर आपका टू आएगा। देखिए कितना है, क्योंकि ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा पूरा, two plus under root two plus root three जो है ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, ऊपर भी आ रहा है नीचे भी आ रहा है, तो इसको आप क्या कर लेंगे बाहर ले लेंगे, root two plus root three को इनमें से बाहर ले लेंगे, तो टू प्लस टू आपका यहाँ पर बचेगा, तो दो यहाँ पर आंसर आएगा। इस तरीके से क्वेश्चन होगा। देखिए एक रोम्बस है आपका इस तरीके से, इसके डायगोनल्स दिए हैं आपको, कितने हैं इसके डायगोनल्स, सोलह और कितने, दस, एक सोलह है एक दस है। तो कैसे निकालते हैं, half A one D one into D two, ये होता है फार्मूला एरिया का। तो D one into D two, तो सोलह का आधा आठ, आठ इंटू टेन एट्टी, कितना आएगा, एट्टी आंसर आएगा। कितना आएगा, एट्टी आंसर आएगा। तो ये आपको आसानी से, आपको अगर formula of area of rhombus पता है तो आप इसको आसानी से कर लेंगे। चलिए, जो लेमन होता है देखिए उसका जो सॉर टेस्ट होता है वो किसके कारण होता है, यानी जो लेमन होता है, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ लेमन में कौन सा विटामिन होता है, कई बार ये भी पूछ लेते हैं विटामिन सी, जितनी भी खट्टी चीज़ें होंगी उनमें विटामिन सी होता है, ये आपको ध्यान रखना है। चाहे आपका संतरा हो चाहे आपका लेमन हो, इनमें विटामिन सी आपका रहेगा। तो आप यहाँ पर देखिए lemon has sour taste due to citric acid, citric acid यहाँ पर आपका आंसर होगा। तो देखिए इतने ही क्वेश्चन आज हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। और मैं आपको एग्जाम से रिलेटेड एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि देखिए आपकी जैसे ही एडमिट कार्ड यहाँ पर आ जाएंगे तो हम आपके लिए 500 प्लस क्वेश्चंस की सीरीज़ लेकर आएंगे। एडमिट कार्ड जैसे ही आपके रिलीज़ हो जाएंगे एक दो हफ्ते बाद, तो हम आपके लिए 500 प्लस क्वेश्चंस की सीरीज़ आपके लिए लेकर आएंगे। तब तक हम चाहते हैं कि आप बिल्कुल परफेक्ट हो जाएं, जितनी हमने वीडियो बनाई है वो वीडियो आप सभी देख लें और आप तब जाके 500 क्वेश्चन की जो है सीरीज़ करेंगे। इसमें हम एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और लेंगे, एक प्रीवियस ईयर हम करा चुके हैं, एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और हम इसमें लेकर आएंगे। और इसमें बिल्कुल आपको नए क्वेश्चन देखने के लिए, बिल्कुल अच्छे कॉन्सेप्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे और आप इनको आसानी से करेंगे तो आपको पता भी चलेगा कि आप एग्ज़ाम के लिए कितने रेडी हैं। क्योंकि 100 क्वेश्चन देखिए, इसकी मैं आपको बताऊं, 100 plus question physics, 100 plus question chemistry, इसी प्रकार से chemistry, 100 plus math, 100 plus bio और एक प्रीवियस ईयर पेपर। 500 क्वेश्चन हो गए, 500 क्वेश्चन तो यही हो गए। और एक्स्ट्रा भी हम आपको, मैं आपको पता है एक एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन आपको कवर कर देता हूँ। तो इसी तरीके से आपके 500 से तो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। एग्जाम के लिए आप बिल्कुल प्रिपेयर हो जाएंगे। खासकर इंजीनियरिंग ग्रुप जो है उसके लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद यहाँ पर कोई चैनल है तो TRISHAKTI ACADEMY आपके लिए। तो अगर देखिए आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करें। आप देखिए TRISHAKTI ACADEMY टेलीग्राम को मैं आपको कहता हूँ बार बार लाइक करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर डाल रहे हैं। तो अगर आप उन क्वेश्चन पेपर को देखना चाहते हैं तो आप जो है TRISHAKTI ACADEMY को फॉलो कर सकते हैं। देखिए, और अगर आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।